श्रमिकों एवं उद्योग व्यापार के हितों को ध्यान में रखते हुए लॉकडाउन पर विचार। जी हां, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में महामारी वायरस के सामुदायिक संक्रमण फैलने से इनकार करते हुए कहा है कि सरकार उद्योग व्यापार एवं मजदूरों के हितों को ध्यान में रखकर लॉकडाउन में छूट देने पर विचार कर रही है। श्री गहलोत ने आज यहां वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संवाददाताओं द्वारा पूछे गए प्रश्नों के जवाब में यह बात कही है। उन्होंने कहा है कि जयपुर के रामगंज क्षेत्र में इस महामारी को फैलने से रोकने के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने कहा है कि हॉस्टल, अस्पताल, होटल के अलावा एक खेल के मैदान को भी महाराष्ट्र की तर्ज पर अस्पताल के रूप में तब्दील किया जा रहा है। महामारी की जांच का दायरा बढ़ाया जा रहा है। भीलवाड़ा मॉडल के अनुरूप रामगंज को भी महामारी मुक्त करने के प्रयास किए जा रहे हैं। श्री गहलोत ने लॉकडाउन के चलते श्रमिकों एवं गरीबों हो रही परेशानियों पर सहमति जताते हुए कहा है, किसी को भूखा नहीं सोने दिया जाएगा, इसके लिए जरूरतमंदों को आर्थिक सहायता दी जा रही है। उन्होंने कहा है कि प्रतिबंध के बारे में केंद्र से नए दिशा निर्देश आने तथा राज्य सरकार की दो उच्च अधिकारी प्राप्त समितियों की रिपोर्ट के आधार पर लॉकडाउन में छूट पर विचार किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि मजदूरों एवं उद्योग व्यापार के हितों को ध्यान में रखकर लॉकडाउन में छूट दी जा सकती है। उन्होंने ये भी कहा है कि लॉकडाउन के कारण अर्थव्यवस्था पटरी से उतर गई है, इसलिए केंद्र सरकार को राज्य को एक लाख करोड़ रुपए की सहायता देनी चाहिए। यह राशि जीएसटी कैंसिल के फॉर्मूला के आधार पर बांटी जा सकती है। ऐसे में अशोक गहलोत ने केंद्र सरकार से काफ़ी सारी डिमांड की है। साथ ही उन्होंने बताया कि लॉकडाउन कब तक हटाया जा सकता है।